Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूं आपके लिए Current Affairs का एपिसोड नंबर 785। आज की तारीख है 21 सितंबर 2020। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो के एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र ने सतत विकास लक्ष्य 2020 के युवा प्रणेताओं की सूची में शामिल किया है? तो इसका सही जवाब था उदित सिंघल। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, आजादी, फ्रीडम, फैशिज्म फिक्शन पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब था अरुंधति रॉय। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री जॉन टर्नर का निधन हो गया? तो इसका सही जवाब है option number C, Canada. Canada के पूर्व प्रधानमंत्री जॉन टर्नर का निधन हो गया। वह 91 वर्ष के थे। उन्होंने 1984 में देश के 17वें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली थी। वह 1968 से 1975 के दौरान प्रधानमंत्री पियरे ट्रूडो के नेतृत्व में न्याय मंत्री और वित्त मंत्री सहित कई प्रमुख कैबिनेट पदों पर रहे। टर्नर ने कनाडा के इतिहास में दूसरे सबसे छोटे कार्यकाल 79 दिनों के लिए प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया। उन्होंने 1990 में लिबरल नेता के रूप में इस्तीफा दे दिया और 1993 में सक्रिय राजनीति से सेवानिवृत्त हो गए। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो कनाडा के प्राइम मिनिस्टर है जस्टिन ट्रूडो। अजय बिसारिया 1 मार्च 2020 से कनाडा में भारत के नए उच्चायुक्त बने हैं। बात करें कनाडा की तो इसकी कैपिटल है ओटावा और करेंसी है कैनेडियन डॉलर। अगला प्रश्न है, इंडियन प्रीमियर लीग में शामिल होने वाले संयुक्त राज्य अमेरिका के पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो इसका सही जवाब है option number B, Ali Khan. IPL franchise Kolkata Knight Riders ने अमेरिका के 29 साल के तेज गेंदबाज अली खान को चोटिल तेज गेंदबाज हैरी गर्नी के रिप्लेसमेंट के तौर पर टीम में शामिल किया है। अली आईपीएल में शामिल होने वाले पहले अमेरिकी क्रिकेटर बन गए हैं। अली खान ने हाल ही में वेस्ट इंडीज में संपन्न हुई कैरेबियन प्रीमियर लीग में हिस्सा लिया था और वे टूर्नामेंट जीतने वाली त्रिनबागो नाइट राइडर्स के सदस्य थे। अली खान को सीपीएल में 8 मैच खेलने का मौका मिला था। इसमें उन्होंने 7.43 की इकोनॉमी रेट से 8 विकेट झटके।
अली बांग्लादेश प्रीमियर लीग और पाकिस्तान सुपर लीग में भी खेल चुके हैं। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो अनअकैडमी ने भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के साथ आईपीएल का केंद्र प्रायोजक बनने के लिए तीन साल के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। अगला प्रश्न है, पुस्तक अ बर्निंग किसने लिखी है जो राष्ट्रीय पुस्तक पुरस्कार के लिए नामांकित की गई है? तो इसका सही जवाब है option number C, Megha Majumdar. Megha Majumdar की अ बर्निंग और ब्रिट बेनेट की दी वैनिशिंग हाफ को नेशनल बुक अवार्ड के लिए नामांकित किया गया है। न्यायाधीशों ने नेशनल बुक अवार्ड 2020 के लिए उम्मीदवारों की घोषणा की है और विजेताओं की घोषणा 18 नवंबर को की जाएगी। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो अवनी दोषी की book girl in white cotton burnt sugar को बुकर प्राइज के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। अगला प्रश्न है, विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 18 सितंबर। विश्व बांस दिवस हर साल 18 सितंबर को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। यह दिन बांस के लाभों के बारे में जागरूकता बढ़ाने और रोजमर्रा के उत्पादों में इसके उपयोग को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। विश्व बांस दिवस 2020 के 11वें संस्करण की थीम बैम्बू नाउ है। 18 सितंबर 2020 को विश्व बांस दिवस वर्ल्ड बैम्बू डे के अवसर पर पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री ने बैंत एवं बांस प्रौद्योगिकी केंद्र cane and bamboo technology centre CBTC तथा भारतीय उद्योग परिसंघ confederation of Indian industry CII द्वारा आयोजित बांस वेबिनार को संबोधित किया। भारत सरकार ने कच्चे बांस की वस्तुओं पर आयात शुल्क 25% बढ़ाया है। भारत सरकार के इस निर्णय से घरेलू बांस उद्योगों जैसे फर्नीचर, हस्तशिल्प एवं अगरबत्ती बनाने में बड़े पैमाने पर मदद मिलेगी और भवन निर्माण सामग्री के लिए बांस के उपयोग को बढ़ावा भी मिलेगा। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, 2 अक्टूबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस विज्ञान शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया जाएगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, वैभव। वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक वैभव का वर्चुअल शिखर सम्मेलन का उद्घाटन 2 अक्टूबर 2020 को गांधी जी की जयंती पर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा। वर्चुअल समिट एक महीने लंबे विचार विमर्श सत्रों के साथ होगा, जो कि 3 अक्टूबर से शुरू होकर 25 अक्टूबर 2020 तक चलेगा। यह एक वेबिनार के माध्यम से शोधकर्ताओं के बीच आयोजित किया जाएगा। सत्र 2 नवंबर 2020 को समाप्त होगा। वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक शिखर सम्मेलन भारत के एस और अकादमिक संगठनों द्वारा एक पहल है ताकि विचार प्रक्रिया, प्रथाओं और आर एन डी संस्कृति पर विचार विमर्श को सक्षम करने के साथ साथ समस्या समाधान दृष्टिकोण भी हो सके। विश्व बांस संगठन द्वारा आधिकारिक रूप से विश्व बांस दिवस 18 सितंबर को बैंकॉक में 2009 में आयोजित आठवीं विश्व बांस कांग्रेस द्वारा घोषित किया गया था। अगला प्रश्न है, बीसीसीआई ने हाल ही में किस देश के क्रिकेट बोर्ड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त अरब अमीरात। बीसीसीआई और अमीरात क्रिकेट बोर्ड ने दोनों देशों के बीच क्रिकेट संबंधों को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता ज्ञापन और मेजबानी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अगर कोविड 19 मामलों में उछाल जारी रहता है तो भारत की घरेलू श्रृंखला के लिए यूएई दूसरा विकल्प बन सकता है। बीसीसीआई सचिव जय शाह और अमीरात क्रिकेट बोर्ड के उपाध्यक्ष खालिद अल जरोनी ने दो देशों के बीच क्रिकेट संबंधों को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता ज्ञापन और होस्टिंग समझौते पर हस्ताक्षर किए। आईपीएल का तेरहवां संस्करण यूएई में दुबई, अबू धाबी और शारजाह के तीन स्थानों में आयोजित किया जाएगा। बात करें यूएई की तो इसकी कैपिटल है अबू धाबी और करेंसी है यूएई दिरहम। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन के प्रमुख कौन बने हैं? तो इसका सही जवाब है option number B, Anil Dhasmana. पूर्व अनुसंधान और विश्लेषण विंग आर एंड ए डब्ल्यू के प्रमुख अनिल धस्माना को भारत के तकनीकी निकाय के राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन एनटीआरओ के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने नियुक्ति को मंजूरी दी है। धस्माना ने इंटेलिजेंस ब्यूरो के पूर्व अधिकारी सतीश झा का स्थान लिया। धस्माना 1981 बैच के आईपीएस अधिकारी, पाकिस्तान विशेषज्ञ हैं और फरवरी 2019 में बालाकोट हवाई हमलों के प्रमुख योजनाकार थे। अगला प्रश्न है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से जुड़े संप्रभु बॉन्ड जारी करने वाला पहला देश कौन सा देश बन गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, मेक्सिको। संयुक्त राष्ट्र द्वारा निर्धारित सतत विकास लक्ष्यों से संबंधित राष्ट्रिक बॉन्ड, सोवरिन बॉन्ड जारी करने वाला मेक्सिको दुनिया का पहला देश बन गया है। इसने इस बॉन्ड के जरिए साढ़े सात सौ मिलियन यूरो, 890 मिलियन डॉलर जुटाए हैं। एसडीजी बॉन्ड सितंबर 2027 में मैच्योर होगा और 1.603% की मैच्योरिटी दर और 1.350 की कूपन दर से बढ़ेगा। यह नया बॉन्ड मेक्सिको के नए एस सॉवरेन बॉन्ड फ्रेमवर्क के तहत जारी किया गया है, जिसे फरवरी में फ्रेंच इन्वेस्टमेंट बैंक नेटिक्सिस के साथ साझेदारी में जारी किया गया था। बात करें मेक्सिको की तो इसकी कैपिटल है मेक्सिको सिटी और करेंसी है मैक्सिकन पेसो। अगला प्रश्न है, सचिन देशमुख जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से जुड़े थे? तो इसका सही जवाब है option number A, cricket. Mumbai के पूर्व क्रिकेटर सचिन देशमुख की कोरोना वायरस से मौत हो गई। वे 52 साल के थे। देशमुख एक शानदार क्रिकेटर थे। उन्हें मुंबई और महाराष्ट्र दोनों के लिए रणजी टीम में जगह मिली थी। अगला प्रश्न है, चिकित्सा शिक्षा के लिए आईजी नोबेल पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, इन सभी को, यानी नरेंद्र मोदी, बोरिस जॉनसन और डोनाल्ड ट्रंप। 2020 के आईजी नोबेल पुरस्कार विजेताओं को वार्षिक समारोह में सम्मानित किया गया। यह समारोह वेबकास्ट था और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन नौ देश के नेताओं में से एक है जिन्होंने मेडिकल कॉलेज के लिए नोबेल पुरस्कार जीता है। इन नेताओं को कोविड 19 महामारी का उपयोग करके दुनिया को यह सिखाने के लिए दिया जाता है कि वैज्ञानिकों और डॉक्टरों की तुलना में जीवन और मृत्यु पर अधिक तत्काल प्रभाव राजनेता डाल सकते हैं। प्रधानमंत्री मोदी के अलावा सूची में ब्राजील के जायर बोल्सोनारो, यूनाइटेड किंगडम के बोरिस जॉनसन, मेक्सिको के आंड्रेस मैनुअल लोपेज, बेलारूस के अलेक्जेंडर लुकाशेंको, यूएसए के डोनाल्ड ट्रंप, तुर्की के रेसेप तैयब एर्दोगन, रूस के व्लादिमीर पुतिन और तुर्कमेनिस्तान के गुरबंगुली बर्दी मोहम्मदो शामिल हैं। यह नोबेल का विपरीतार्थक है। यह पुरस्कार 1991 से दिया जा रहा है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो जॉन टर्नर, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे किस देश के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे? कनाडा के। आईपीएल में शामिल होने वाले पहले यूनाइटेड स्टेट्स के player Ali Khan. Book a burning Megha Majumdar ने लिखी है। वर्ल्ड बैम्बू डे 18 सितंबर को मनाया जाता है। 2 अक्टूबर 2020 को साइंस समिट पर वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक वैभव का उद्घाटन किया जाएगा। बीसीसीआई क्रिकेट बोर्ड ने यूएई के साथ एक एमओयू साइन किया है। नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के हेड अनिल धस्माना को बनाया गया है। एसडीजी से जुड़े सोवरेन बॉन्ड्स का पहला लॉन्च मेक्सिको ने किया है। सचिन देशमुख, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे क्रिकेट से जुड़े थे। मेडिकल एजुकेशन में IG Nobel prize Narendra Modi, Boris Johnson और डोनाल्ड ट्रंप को दिया गया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, इंडियन प्रीमियर लीग में शामिल होने वाले संयुक्त राज्य अमेरिका के पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है? और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you so much.